bandwidth stresses topic आपन complete के ले लाए तैतुन ही template गेत ले ले लिया मी unsymmetrical section, t section t section हा unsymmetrical section असलिया मुए तेजा y max चा दोन values मी तात y top and y bottom तोa y bar आपन generally bottom परूंपर न कार तो from bottom edge तो य बार मन्जे य बॉटम य मैक्स ची एक वैल्यू आनि य टॉप जरो य बार मी वर्चाब साइड नी काड़ा वर्चा एस पासुंदर य बार काड़ा तो तो 48.75 mmL य टॉप मनू अपन तेला आनि हाँ य बॉटम आता परंता जे डारेक्ट एंड बेंडिंग स्ट्रेश चे प्रोब्लेम आपन पाए लेले आए तेचा मदे सग्रे सिमेट्रिकल सेक्षन चे प्रोब्लेम पाए लेले आए अता हाँ अन्सिमेट्रिकल सेक्षन चा प्रोब्लेम सुद्धा अपने य बारेला सॉल करावा ला आगू चो परिक्षा मदे आय तुमचा पेपर मदे आ direct and bending stresses direct and bending stresses मतला एक भाग bending stresses है तहा bending stress distribution डाइग्राम है neutral axis ला zero stress वाडत वाडत जाओं टॉप ला ती जाले लिया है 34.97 MPa due to certain bending moment बाकी चागल इता दाखो लेला नहीं है and at bottom इतुन 0% वाडत वाडत जाते at bottom it is 72.63 MPa एचा अतला मला हे सांगाई चाए कि y चा जा दोन वैलियू जाए y में चा y bottom अनि y top त्या वेग्रे आसले मुणे इता bending stresses वेग्रे डेवलोप होतत पा y वर्चा बाजू लाहा y top जाए तो कमी है 48 as compared to y bottom त्या मुणे इते कमी stress निर्मान जा लेलिया पा 34.97 as compared to the maximum stress at bottom 72.63 MPa टेंसाइल कॉंप्रेसिव डिपेंस अता आती सेक्शन जर सैगिंग बेंदिंग मुमेंट जर असे लेचा हुआर तो इते ही सिग्मा बी टी मैक्स मन्जे ही टेंसाइल है आणि ही बी सी मैक्स मन्जे ही कॉंप्रेसिव है परन्तु हाज टी सेक्शन जर होगिंग बेंदिंग मुमेंट जा और आला तो इसे हे टेंसाइल राइल या बाजूला कॉंप्रेसिव राइल पन्मैगनेटूड आशास डेवलोप होती है इते कमी राइल कार्णकि आहाँ वायमेक्स ची वर्ची वैल्यू कमी है तेचा मुमें इते कमी स्ट्रेस राइल आनि बाटेम लाही जास्ट स्ट्रेस राइल हे या आठ होते है तुम्हाला काई शंका है चा बद्दल बेंडिंग स्ट्रेस है ओके आता एचा नेक्स प्रॉब्लेम पहाँ अ करूं पहाँ ुट्डम्हाँ पहँ शंका है पड़ गुड़ मुड़ लाइल läuftेड र behavior स्यर्म्हाँ 1 पहाँ है A T-section 100 mm x 100 mmx10 mm ,into 10 mm, is used as a–Does टयमब्ब्लॉ is used as ताय मेंबर, so ताय मेंबर means it is subjected to tensile load, ताय हाँ शब्द टेंशन मेंबर साथ ही वापर ले दातो, लक्षात रात नसल ता अच्या गोश्टी लिहून ठेवाईला पाईजे तुम्या, and subjected to a load, whose line of action passes through the middle of, the depth of section, हाँ दुसरा मात्वसा भागया problem बाला, ताय मेंबर means tension member, carrying tensile load, It is subjected to load whose line of action passes through the middle of the depth of section. Calculate the magnitude of the load if resultant stress is limited to 20 MPa. आता हे लोड दी लेला है acting at the middle of the depth. Middle of the depth मांज़े T section ची depth ता है 100 mm. मांज़े ते जे लोड लाव लेला है ते axis of symmetry वर वरुन पनना से में क्यों वाँ खालून मोज लाता है खालून नहीं पनना से में. मांज़े बरुबर मधो मध axis of symmetry वर लोड लाव लेला है. आणि देट इस tensile लोड. आणि तेचा मुए जा stresses निर्मान होना रहे या लोड मुए. तती resultant stress is limited to 20 MPa. मांज़े resultant stress ही 20 MPa पेक्षे जास्त जायला नको. थोड क्यात का है तो sigma max. sigma direct plus sigma bending. यह चीजी combination ची वेल्यू यह सिग्मा मैंक्स टी 20 MPa पेक्षे जास्त जायला नको. मांज़े थोड क्या तुमाला sigma max ची फॉर्मिला हो आपराई चाहे. तु फाइंड दे मैंगनिटुड अफ लोड. आप याला काडाई चाहे magnitude लोड अपराई चाहे. आपराई चाहे. 100 by 10 मांज़े दोनी यह थिकनेस सारखे आयत. एक्चुली जी मार्केट मदे अवेलेबल T-section असता. तीथे असन असते. तीथे यह दोनी थिकनेस वेगवेग यह असता. लक्षा ठेवा. ठीक आयते. आपले यह प्रॉब्लेम साथी हाँ T-section गेतला है. मनु तीथे दोनी 10 म म दाखो लेले है. तीथे हाई थिकनेस 10 म म है. हाई थिकनेस 10 म म है. यह 100 म म है. अनी तैनी जी मतला है. लाए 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 ही centroid लेक एक्सिस है y-axis section ची आनी ही centroid X-axis centroid X-axis is at y-bar जे की त्यानी दिलेल नहीं है अपनेला कड़ाव लागेल y-bar आता इथे या T-section चा centroid है इथे जर हे load लावलेल अस्त बरबर या point वर तर या पूर्ण T-section मदे फक्त direct stress निर्मान दलियासती क्यों है axial stress sigma A is equal to P upon A परंतु load हे centroid पासुन कहीं अंतरा और त्यानी लावलेला है so this is eccentricity ही इथुन इत परंत जी आये ती eccentricity है आनी तेचा मुए या T-section मदे direct stress ही निर्मान हुईल आनी bending stress सुद्धा निर्मान हुईल due to eccentricity ता पलेला तो direct and bending stress चा formula अपरून हे problem solve कराईचा है तेचा करता steps का रातिल direct stress कार्णा करता P upon A मंजे या पूर्ण सेक्षन चा एरिया लागेल तो तुमाला कारता है तो 100 इंटु 10 हाँ फ्लेंचा एरिया आनी वेबचा एरिया इल 90 multiplied by 10 कारण की वेब तुमची 90 ची है ये पूर्णा depth 100 है तेचा तुन हे दहागेले मंजे हाँ 90 mm, so 90 इंटु 10 mm प्लस 100 इंटु 10 mm असा एको निशे mm square area होतो है चा मंजे direct stress तुमाला कारता है सिग्मा A is equal to किमा सिग्मा D is equal to P upon A त्याना अंतर bending stress कार्णा करता तुमचा जो फर्मिला है M divided by I multiplied by Y max तो bending stress चा फर्मिला है तो तेचा करता काह लागनार है सग्ड़त पहले तुमाला हाँ Y bar काराओ लागेल तेचा सिग्वाए तुमाला I X कारता एनर नहीं moment of inertia तो पहली step rail find Y bar second step rail find moment of inertia I X अनि तेचान अंतर है problem solve वहीं ओके next तो ती section पुर्णा दूसरे template मदे दाखो ले लाए तिथे फक्त चेंज का एके लाए मी हाँ P ची position दाखो ले लिया इथा P ची position 15 mm वर आहे इथे P रहना रहे तुमचा या ठीकानी अप P या ठीका नी राइ this is the position of P पहलिस्टेप लोकेट ते राव कीवन सेक्षिन है अप्ला फाली स्देपला है मोमेंट आप इनर्चिया चा टॉपिक मदे आपन पाए लेला है मटापट पाऊ मोमेंट आप इनर्चिया सोरी सेंट्रोइड काणना करता या बेस एक्सिस पा सुन ही बेसिक फिगर नंबर वन पाई थे ब्रैकेट मदे वन दी लेला है मंजे हाँ जो वेब है खाल चा रेक्टैंगल तेला आपन बेसिक फिगर नंबर वन समझ लो है आनि वर्चा जो फ्लेंच चा रेक्टैंगल है फ्लेंच तेला आपन नंबर टू मतलेला है तेया दो गांचे एरिया पहले काड़ूंग यतले आपन वेब चा एरिया 90 x 10 900 mm² आपन नंबर टू मंजे या फ्लेंच चा एरिया 100 x 10 1000 mm² मंजे टोटल एरिया इल आपन नंबर प्लस 1000 1900 mm² तेयन अंतर या पहले रेक्टैंगल चा मंजे बेसिक फिगर चा पहले बेसिक फिगर मंजे रेक्टैंगल या चा सेंट्रोइड चा अंतर बोटम एज पासुन y1 हे y1 यिल तुम्चा 90 डिवाइड़ बाई 2 y1 y1 is equal to 90 डिवाइड़ बाई 2 45 mm y2 y2 मंजे या दुसरे रेक्टैंगल चा सेंट्रोइड हाई इथे दाखो लिला है पाई डार्क पोइंट या डार्क पोइंट मंजे सेंट्रोइड सा अंतर बोटम एज पासुन y2 मंजे ते एना राए 90 हे पूर्ण 90 प्लस या दाहा चा अर्द मंजे पास 95 so y2 is equal to 90 plus 10 by 2 95 mm now using this formula y bar is equal to a1 y1 plus a2 y2 divided by a1 plus a2 bracket मदे या बेसक रे वेल्यू या फर्मिला मदे पुटप के लिया you will get y bar is equal to 71.316 mm ही पाईली step y bar का अला यचा अठोला असल moment of inertia topic next अठा कडाय चाय moment of inertia moment of inertia about centroidal x axis of q1 section ix is equal to ix1 basic rectangle 1 चा moment of inertia bd cube of 1.12 plus ix2 मंजे second rectangle सा moment of inertia तेचा स्वता चा centroidal axis वर plus a1 into bracket y1 minus y bar bracket square plus a2 into y2 minus y bar bracket square ये सग्या वैलिव जिते आहे तुम्हा है फक्त है यह ix1 ix2 मंजे bd cube upon 12 b मंजे आड़वड i में कोना चा माइक unmute आए तो mute करा काई बोलाई चा नसेल तर ok ix is equal to हाँ पहला rectangle ये सग्या आड़वड dimension मंजे x-axis ला parallel dimension दाहा है आणि vertical dimension 9 अदा है मंजे 10 multiplied by 90 cube 10 multiplied by 90 cube divided by 12 bd cube upon 12 plus दूसरा rectangle हाँ दूसरा rectangle ये सग्या आड़वड dimension कि महा x-axis ला parallel dimension 100 मंजे b 100 आणि vertical dimension d 10 mm मंजे 100 into 10 cube divided by 12 100 into 10 cube divided by 12 plus a1 हे वर्थी काल देला है into y1 हाई ये आहे minus y-bar bracket square y-bar हे आपन काल देला है plus a2 into bracket y2 हाँ y2 हाँ y2 इथे आए minus y-bar bracket square हाँ ready made formula आपन अल्रेड़ी वापर लेला है so it is 1.8 into 10 to the power 6 mm to the power 4 तो तो इत्परेंट आपन तैयरी करून गेतली आये moment of inner ची ix काल ला वर्थी area आहे आणी y-bar सुद्धा कालून गेतलेला है y-bar थे आलेला है तुम्चा हाँ y-bar bottom h पसुन y-bar मंजे y-max ची value 70.316 तशीच वरून एक y-max ची value यही ली थे ती शंबर मदून 100 मदून हाँ y-bar minus केला 71.316 तो तो जवापास 28.69 वागरी 684 ठीक है सद्यादेचा काम नहीं मनून इथे दाखो लेला नहीं है नौ वी कैन solve the problem आता परंत ही तयारी केली आता problem solve कराईचा इथे पा eccentricity दाखो लेली है ही eccentricity हाँ y-bar bottom h पसुन आनि load लाव लेला है 15 मेंबर इथे p लाव लेला है आनि centroid इथे आये तो या दोगान मदला अंतर मंजे थोड क्यात y-bar minus 50 तील eccentricity ची value load is acting at 50 mm from bottom centroid of section is at 71.316 mm from bottom hence eccentricity e is equal to 71.316 minus 50 so it is 21.316 mm मंजे ही e-ची value काड़ून गेतली पहले कारण की त्यानी load दिलेला है त्या load बरबर मधात एक्ट होना राया असा त्यानी problem मदे मटलेला है आनि centroid आपन काड़ लेला आत्ता त्या चमों इही eccentricity जाली दिलेला कंडिशन नू सर so maximum resultant stress is given by sigma max is equal to sigma d plus sigma b आता हा sigma max त्यानी problem मदे दिलेला है it is limited to 20 newton per mm square मजे त्या पेक्षा जास्ता जायला नको 20 पेक्षा so 20 is equal to sigma max ची value में 20 गेत ली थे is equal to sigma d p upon a plus sigma b plus p into e हे मंजे हे जाला moment m multiplied by y max divided by i moment of inertia ix आता ही जात मी सग्रें values टकना रहे बागी काई ने आता पाई इते p common काड़ लेला है bracket मदे 1 upon एक अरंकी आपलेला p काड़ा है चाय bracket मदे 1 upon a इतुन p काड़ला तो रहाते 1 upon a आनि एचा तुन p काड़ला बाहर तो e into y max divided by i आता हा bracket मी या बाजूला घ्यों जाईल मंजे divided मंजे मेल माला p ची वेल्यू p is equal to p is equal to हा 20 divided by हा complete bracket हा इकले गुनीला है मनुन दुसरे बाजूला equal to चा त्या बाजूला जर नेला तो भागिला जाई so 20 divided by 1 upon a plus e into y max divided by i हे लक्षाद ग्या स्टेप हीथे divided by के ले लाया आता a मला माहिता है e माहिता है y max माहिता है i माहिता है सग्रस माहिता है तेचा मुवे माला p ची वेल्यू में उंदा ली थे so 20 divided by bracket 1 upon 1900 area ची वेल्यू plus e आता चापन कार्ला e into y max मन्जा हाँ y bar y max ची वेल्यू इथून centroid पाशून extreme fiber चा अंतर y max divided by 1.8 into 10 to the power 6 moment of inertia i x सग्रस में के ला वर calculator वर you get the value of p as 14589.4 newton और it is equal to 14.59 kilonewton जे ते नी problem मदे विचार लेला हाँ असा ये या प्राब्लेम चा solution है ही तुमच्या question paper मदून गेतले ला प्राब्लेम है जुन्या लक्षा दाला solution काई अडचन कोना ला डारेक्ट एंड बेंडिंग स्टेस्टा भक्ता आपन यावडाच्वापर के लेला हाँ सिग्मा मैक्स is equal to सिग्मा डी प्लस सिग्मा बी यह चा साथी लागनारे calculation आधी चा टेंप्लेट मदे आपन के ले एरिया काड़ला वाइबार काड़ला आए एक्स काड़ला तिसग्री त्यारी कुरून गेतली आनी डाइरेक्ट एंड बेंडिंग स्टेस्टा आफर्मिला आपरला आनी तेचा और उन माग पी में आपलेला 14.59 किलो न्यूटर्ण का है next problem हे टी सेक्शन चा प्रोब्लम है पहा ए टी सेक्शन 120 mm into 200 mm into 20 mm is subjected to a load of 200 kN at certain eccentricity along along axis of symmetry along axis of symmetry manja load axis of symmetry with certain eccentricity find the maximum eccentricity so as to avoid tension anywhere in section to avoid tension anywhere in section मन्जे थोड़क्यात काई है हे जे लोड लाव लेला है 200 kN हे compressive आए आणि या compressive load मुए कुठ टेंसाइल स्ट्रेस निर्मान हूँ नहीं ये चा करता तुम्हाला इची वैल्यू काडाईची है centroid सुद्धा दी लेला है centroid is at 70 mm from top मन्जे वरुन जर मोजला है तो वाई टॉप ही थे वाई बार क्यों हाँ वाई टॉप त्यानि वरुन दी लेला है हाँ वाई टॉप क्यों माँ वाई बार वर्चा एच पासुन तो 70 mm है मन्जे खाल चा एच पासुन किती राहिल तो 130 कारण की एची डेप्थ दोंचे है 130 प्लस 70 दोंचे वाई बॉटम इस 130 mm वाई टॉप इस 70 mm आशा वाई मैक्स चा दोन वैल्यूस आई थी थे हाथ काई मुटला है जैनी so as to avoid tension anywhere in section मांजे थोड़क्याद तुमाला sigma minimum sigma minimum हाँ 0 पाई जे और और compressive उपाई जे tensile चलनार नहीं हाथ सिग्मा minimum काड़ा चा फॉर्मिला का है sigma d minus sigma b sigma d minus sigma b you will get sigma minimum आता sigma minimum जर 0 पाई जे असल तहाँ आसा 0 ही थे केतला मांजे थोड़क्याद का है सिग्मा डी शुड बी इक्वल टू सिग्मा बी असा ते equation हेते sigma d is equal to sigma b आपन या condition पाई ले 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 शुरुवा ती ला त्यान उसार हे solve कराएचा है आपना बरास्र काम त्यानी कमी करूंट आकला है ix दिले ला है आणी y bar ही दिले ला है थे जमाए आपना solution सोप होती ही थे so to avoid tension to avoid tension sigma d should be greater than or equal to sigma b आता सांगित ले प्रमाने hence limiting condition is sigma d is equal to sigma b ही limiting condition है sigma d is equal to sigma b sigma d, sigma b पेक्षा मोठा पाई जे, मोठा नसेल तो कमी-कमी equal पाई जे हा sigma d कमी भाईल नको less than नको भाईला sigma b पेक्षा मन्ज़े tension कुटे ही develop होनार नहीं आता या condition वरून आपन हे problem solve करनार है sigma d चा formula p upon e is equal to sigma b चा formula p into e into y max divided by i 2 नी बाजूला p हाँ cancel होतो पा equal to चा 2 नी बाजूला p है तो cancel होतो so e is equal to हा e आपले ला काड़ाई चा है मनून एका वाजूला ठेवला है हा i इथे divided by तो इकले गुनीला जाईल आणि हा y max इकले गुनीला है ते चा मुन या वाजूला नेला तो भागला जाईल so e is equal to i divided by y max ये उल्ट वही ली थे i divided by y max divided by हाँ area p तो cancel जाले ला हा divided by हाँ area so i divided by y max is equal to ते चा दागे वर तुमी जेड सुद्धा वापर शकता z divided by a तो या प्रोब्लेम माद है आपन हाँ आपला original अच वापर लेला है फार्मिला तुमाला पाईजे असल तो तुमी हाँ फार्मिला सुद्धा वापर शकता कराण की i divided by y max is nothing but section modulus z तो हाँ फार्मिला वापरा क्यों हाँ फार्मिला वापरा उत्तर सार्कर जेए तो ही e अपलेला काड़ाई चे maximum e या फार्मिला नी i तैनी दिलेला है y max बदल पाऊँ आपन अणि area या section चा area अपलेला काड़ता है थे 120 गुनिला 20 प्लस 120 गुनिला 20 मंजे तो मला टे 3000 mm square yield को area आता पुड़े महत्वा चाय पहा या step कड़े लक्षा दया आता तैनी काड़ लेला ही थे find the maximum synthesis rate so as to avoid tension anywhere in section तैनी हे दिलेला है along axis of symmetry मंजे P या axis वर लावलेला है तैनी परुन्तु हे सांगित लेला नहीं है कि centroidal x-axis चा खाल चा बाजूला तो पी आए कि वर चा बाजूला है हे सांगित ला नहीं है तैचा मुने आपलेला दोनी बाजू चा विचार कराई चाही थे इकड़े लावला तकाई विल खाली कि वर लावला तकाई भी दोनी चा विचार आपन करना रहे इफ लोड इज अपलाईड बिलो centroidal axis मंजे इथे लावलेला शेलतर इफ लोड इज अपलाईड बिलो centroidal axis मंजे एक्स चा खाली लावलेला bending tensile stress will be developed at top हे लक्षाद गया bending tensile stress will be developed at top मंजे हे compressive load इथे तनी tension आवाड करा चाहे मंजे हे load compressive आए तो हे compressive load ज़र इथा लावला तो इथे maximum compressive stress डेवलाफ विल bottom edge ला आणि top edge ला minimum stress निर्मान हुई तो ती minimum stress आपलेला tensile नकवाए तया प्रमाने आपलेला विचर कर चाहे थोड क्यात काहे तो ज़र load इथा आपलेला असेल तहाँ formula आपलेला आपलेला कि वहाँ formula आपलेला y max मंजे y top घ्यावाला गेल हे चतली महात्वाची स्टेप है पी या बाजूला दिलेला है तेचा मुए bending मुए tensile stress opposite side ला हील आणि तेचा मुए ती काण्या करता आपलेला y top वापराओ लागेल हाँ बाटम वापरून चालनार नहीं सो tensile stress will be developed at top अनि त्या वरून महाँ आपन कालकुलेशन के ले e is equal to i हाँ जी लेला चाए divided by y top divided by area हाँ formula आपर लेला हाँ is equal to 2.42 into 10 to the power 7 divided by 70 y top ची वाई टॉपची वाई टॉपची वाई डिवाइड़ बाई एरिया बरबरे का मी तीन अजार मतलो तो नाई बरबरे एक्षे वीस आनी एक्षे आइंशी मांजे तीन्षे तीन्षे गुनिला वीस मांजे साहाजर हाँ area काढून पातुमी या दो नी रेक्टैंगल सा area ची बेरीज इट कम्स आउट टॉ 6,000 तो ये चावरून इसेंटी सिटी काढ़नी इडिज एक्वल टॉ 57.62 mm मांजे हाँ पी जर सेंट्रोड अल एक्षिस चाखाली लावला तो मैक्जिमम किती अंतराओर लावता हील 57.62 mm इतके अंतराओर तो लावता हील तेचा खाली जाता एनार नाई तेचा खाली जर लोड लावला अजुन पुडे नेला खाल चा बाजुला तर मात्रो टेंसाइल स्ट्रेस निर्मान हुई इत परन्त काई प्रब्लम नहीं 57.62 mm परन्त 57 चा आई वजी तुम्ही 40 mm ठेवला क्यों 30 mm ठेवला तर काई प्रब्लम नहीं कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस निर्मान हुई कमी जर डिस्टांस चे उला इसेंट्रिसिटी कमी के लिता परन्तु ये चा पक्षा जास्ट इसेंट्रिसिटी याएला नको सो दिस इस दे वैल्यू आप Emax जर लोड सेंट्रोडल एक्षिश चा खाली ला उला असेल तर आता ये चा उल्ट आता हाँ जो लोड है आता मी बदलोला ने एक्षिवली हाँ वर ने आल पाई जो होता ही थे हाँ लोड इस चा आए वोजी इथा न लावता तो ये सेंट्रोडल एक्षिश चा वर चा बाजूला लावला कूटो तरी थे ये ठीका नी जर पी लावला तर maximum stress इकड़े निर्मन हुईल और या बाजूला bending tensile stress जील तेचा मुझे आता वाई bottom वाप्रावला लागेल इफ लोड इज अप्लाइड अभाव सेंट्रोडल एक्षिस bending tensile stress विल बी डेवलाप्ट आट बाटम मंजी इथे bending tensile stress जील आणि तेचा मुझे यहां वाई bottom एक्षे ती स्वाप्रावला लागेल तो पुर्ना तोस फॉर्मिला E is equal to 2.42 इंटो 10 to the power 7 मंजी आए डिवाईड़ बाई y बाटम y टॉप चा आए वोजी आता ही तो y बाटम गेतला है डिवाईड़ बाई एरिया तो y बाटम ची वैलिव इथे टाक ले लिये एरिया आणि तेचा औरू इसेंट्रिसिटी मैक्जिमम इसेंट्रिसिटी काली 31.02 mm मंजे या सेंट्रोड अलेक्सिस चा वर्चा बाजूला जर तुम्हाला पी लावाय चा आसेल तो जास्ति जास्तर 31.02 mm परेंत तुम्ही निव शक्ता एचा पूरे जर नेला तर सेक्षन मदे या बाजूला टेंसाइल स्ट्रेस निर्मान होई इत परेंत काई प्रोब्लेम नहीं इसेंट्रिसिटी इत परेंत ठेवली तर। Hence, maximum values of E are 31.02 mm above centroidal axis and 57.62 mm below centroidal axis अशा दोन इचे value में आला तुम्हाला Emax1 and Emax2 ही एक Emax ची value में आली इथुन इत परेंत अशा दोन values में इत आती थे because of unsymmetrical section तो अशा या प्रोब्टी section चा solution है अनि मन्ना शुर्वा तिला मी तुमला थी bending stresses ची template दाखोली होती तिथे दाखोल होता मी तुमला bottom ला हाँ y-bar जासता असले मुए मंज़ y-bottom जासले मुए stress जासता निर्मान होते इथे कमी निर्मान होते यह चास करता दाखोली होती है असा यह problem चा solution है कै अर्चन कर दो कि अच्वाब स्प्राओब मियरा टार्ट स्वपड़ कि अ अपर स्वपड़